ये आपके फोरहेड पे एक काला सा निशान है, ये कंजेनिटल हेयरी नेवस इसको कहते हैं।
Yes sir.
कॉमन टर्म में बर्थ मार्क भी इसको कहा जाता है। जैसा कि लोग बताते होंगे ये बचपन से ही होगा, एकदम जब आप पैदा हुए होंगे उस समय से ही ये रहता है।
Yes sir. Yes sir.
और ग्रेजुअली जैसा थोड़ा सा साइज़ में इंक्रीज कर रहा है, ऊपर एक हल्का साइज़ में एलिवेशन भी बन रहा है।
Yes sir.
ये नया डेवलपमेंट है, है ना?
Yes sir.
क्या क्या दिक्कत होती है इससे? खुजली, दर्द ऐसा होता है कुछ?
ऐसा कुछ नहीं है सर, बस।
कुछ भी नहीं होता है। हाँ, बहुत कम केसेस में ही या बहुत डिलेड केसेस में बहुत दिनों तक रहने के बाद कुछ स्किन में चेंजेस आता है, तब फिर कुछ पेशेंट्स में एपिसोड्स ऑफ ब्लीडिंग और ईचिंग वगैरह का कंप्लेन होता है। अदरवाइज़ एकदम ही नहीं। मतलब बर्थ मार्क से कोई ऐसे दिक्कत होती नहीं है, लेकिन है कि इसका अपना एक कॉस्मेटिक इंपॉर्टेंस है कि फेस के ऊपर है, फोरहेड पे है, प्रोमिनेंट पार्ट पे है, तो आप जैसे इसको बाल को थोड़ा सा नीचे करके हाइड करके रखते हैं, लेकिन ये एक कॉस्मेटिक इंपॉर्टेंस का ज़रूर है।
Yes sir.
इसकी सर्जरी हम लोग जो अभी करेंगे उसमें excision and tissue closure in different layer करेंगे। अच्छी बात है कि साइज़ आपका बहुत बड़ा नहीं है। जैसे किसी स्कार को हटा करके दो लेयर, दो मार्जिन्स को आपस में जोड़ते हैं, तो कुछ वैसा ही आपके कंडीशन में करेंगे कि दोनों ऊपर और नीचे का मार्जिन कुछ ऐसा जुड़ेगा कि उसके जुड़ने का अपना निशान नहीं आए। तो यही सर्जरी अभी हम लोग आप में करेंगे। एक घंटे का लगभग टाइम लगेगा, एक घंटे का टाइम लगेगा और सर्जरी कंप्लीट हो जाएगी। लेज़र का यूज़ इसमें करते हैं। लेज़र का इम्पोर्टेंस ये है कि जो दोनों मार्जिन आपस में जुड़ेगा उसका अपना निशान नहीं आएगा, नहीं के बराबर होगा। तो जस्ट स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग बर्थ मार्क की surgery, excision closure with CO2 laser. इसी जगह पे बड़ा सा congenital hairy mole, hairy nevus था, जिसकी सर्जरी अभी किए हैं। और सर्जरी कुछ स्कार रिवीजन की सर्जरी की तरह ही की गई है, जिसमें कि लेज़र का यूज़ किया गया है और tissue closure in different anatomical layers कुछ इस तरह से परफॉर्म किया गया है। ये कुछ इतने बड़े साइज़ के निवस को निकल जाने के बाद ये hairy mole दिख रहा है, इसको निकालने के बाद भी कोई खिंचाव इस जगह पे नहीं आए। जैसे आईब्रोज की सिमेट्री वगैरह हम देख रहे हैं तो ऑलमोस्ट बराबर है। आंख एक बार खोलिए ऊपर की तरफ और बंद करिए। हाँ, वन वीक के बाद इसके स्टिचेस हम लोग निकालेंगे और हम लोग कोई भी स्कार यहाँ नहीं एक्सपेक्ट करेंगे। लेज़र के यूज़ से फॉलोअप सेशन भी लेज़र का शायद हम लोग करें आफ्टर वन मंथ, तो फिर इस पर कोई भी स्कार नहीं आएगा। और अगर इसके निवस की साइज़ की बात करें तो लगभग एक इंच या डेढ़ इंच के आसपास, 1.5 इंच समथिंग 7-8 सेंटीमीटर साइज़ का लेंथ और एक इंच के आसपास का विड्थ इस साइज़ का था ये, जो कि निकलने के बाद अब कुछ इस तरह से।